स्मार्ट चार्ट, चपाती चार्ट के उदाहरण। आज आप सीखेंगे कि चपाती चार्ट क्या होता है और उससे हम किस तरह की जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। तो बच्चों, यह गोल आकार का जो चार्ट आप देख रहे हो, इसे चपाती चार्ट कहते हैं।
क्योंकि यह चपाती की तरह गोल है।
हाँ, क्या तुम बता सकते हो कि यह चार्ट क्या दिखा रहा है?
इस चार्ट से हमें यह पता लग रहा है कि किस बीमारी से बच्चे सबसे ज़्यादा बीमार हुए हैं।
बहुत अच्छे। जैसे कि आप सब देख सकते हो कि चार्ट में सर्दी से बीमार हुए बच्चों को लाल रंग से, बुखार से बीमार हुए बच्चों को नीले रंग से और बदहजमी से बीमार हुए बच्चों को हरे रंग से दिखाया है।
डॉक्टर चाचा सबसे ज़्यादा बच्चों को सर्दी हुई।
सही। और सबसे कम?
बदहजमी।
मुझे कल ही बदहजमी हुई थी।
अभी तुम ठीक हो?
हाँ चाचा।
आओ अब कुछ और उदाहरण देखें। यह है एक पूजा की थाली जिसमें फूल और फल इस तरह से रखे गए हैं। अगर पंडित सारे फूल भगवान को चढ़ा देता है तो थाली कितनी खाली रहेगी?
आधी।
एकदम सही। और अगर इतना फल प्रसाद में दिया गया तो थाली कितनी भरी हुई है?
एक चौथाई।
शाबाश। आओ अब एक और उदाहरण देखें। यह चपाती चार्ट यह दिखाती है कि आज कक्षा में कितने बच्चे आए हैं। अगर क्लास में कुल 20 बच्चे हैं तो आज कितने बच्चे स्कूल नहीं आए?
उपस्थित यह, अनुपस्थित यह।
यहाँ हम 20 का एक चौथाई पता करेंगे क्योंकि अनुपस्थित बच्चे कुल चार्ट का एक चौथाई हिस्सा हैं। 20 का एक चौथाई होगा बीस का आधा दस, दस का आधा पाँच, तो कुल पाँच बच्चे स्कूल नहीं आए।
शाबाश। आओ अब एक और उदाहरण देखें। अब तुम सब इस चार्ट को देखो और सोचो, अगर कक्षा में आधे लड़के और आधी लड़कियां हैं और लड़कों की संख्या 10 है तो कक्षा में कितनी लड़कियां हैं?
दस।
सही। तो कक्षा में कुल मिलाकर कितने छात्र हुए?
दस और दस, बीस।
बहुत अच्छे। तो देखा बच्चों, आज आपने सीखा कि चपाती चार्ट क्या होता है और उससे हम किस तरह जानकारी प्राप्त कर सकते हैं।